मेंटल वेंटल नहीं है। ये पुलिस बुला लेता दो मिनट में।
अच्छा कहाँ लेकर जा रहा था वो तुम्हें?
हॉस्पिटल हो वह रोड पे।
अच्छा हॉस्पिटल ले अच्छा लड़के को लेके क्यों गया था वो? अच्छा क्या लग रहा है?
भाई जी इसका तो कोई पता ना जी उसको मन में क्या था इसको मारता कि क्या कोई कुकर्म करता क्या कोई उसका क्या पता जी उसका दिल में क्या थी जी।
अच्छा। दोस्तों स्वागत है आप सभी का Bharat Tv में और मैं हूं आपके साथ रिजवान खान। आज एक खबर ऐसी जिसे देखने के बाद शायद आप चौंक जाएंगे। असल में जो मेवात के छोटे छोटे बच्चे हैं वो अक्सर गायब हो जाते हैं और ऐसा ही कुछ मामला सामने आया है बाई गांव में। मेवात इलाके के बाई गांव का एक छोटा सा बच्चा जिसकी उम्र महज चार से पांच साल की है, उसको अचानक से किडनैप कर लिया जाता है, उसका अपहरण होता है और उसके बाद परिवार के लोग उन्हें ढूंढने की कोशिश करते हैं। लाख ढूंढने के बावजूद बच्चे का कोई अता पता नहीं लगता है और रात होते होते बच्चे के पिता के पास यानी साकिर के पास एक फोन आता है अनजान नंबर से और बताते हैं कि आपके लड़के का अपहरण क्या हुआ है, एक व्यक्ति ने आ, उसको अपने पास में लेके रखा हुआ है जिसको दबोच लिया गया है। हालांकि पूरा मामला क्या है उसे समझने की कोशिश करेंगे, कैसे बच्चे का अपहरण हुआ, किन परिस्थितियों में बच्चे बच्चा पाया गया है और अब पुलिस की कार्रवाई क्या कुछ रही है। जी क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है जी साकिर हुसैन।
साकिर जी बताइए कौन सा गांव है?
बाई है जी।
अच्छा क्या मामला हुआ है बच्चे के साथ?
मामला ये था जी हम सुबह ही गए पूली लेने, तो पूली लेके है नहीं वह यहाँ ला के है नहीं हमने खाली कर दिएंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये लड़का चला गया जी स्कूल में पढ़ने के लिए और एक मेरे लड़की है जी वह नूह जावे जी, ये गांव के ही स्कूल में जावे।
हम्म।
तो अब हम वहां से पूली ने खाली करके है नहीं गांव में, तो उन्हें लगाने के लिए चले गए जी खेत में ही जी, गांव को ऊपरले साइड को अपने।
हम्म। खेतों में। हम्म।
तो जब वो उसको लगा के है नहीं आए हैं तो मैंने सोचा कि स्कूल से वह आ गया है बच्चा, तो वो मस्जिद गए हो गए, स्कूल से छुट्टी होने के बाद में मस्जिद जाता है जी ये।
हम्म। हम्म।
तो जब मस्जिद में ये नहीं मिला है, चार बजे जब छुट्टी हो बच्चों की मस्जिद से, तो हमने इसको ढूंढना शुरू किया आज गांव में।
हम्म। हम्म। हम्म।
कहीं पे जब ये नहीं मिला है तो साढ़े पाँच एक बजे जब मेरे पास फोन आया जी, फोन खेड़ ला के काट रहे हैंगे नल्हड़ मेडिकल के नीचे साइड को ज्वार अपने।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब इस बच्चे को खींच के ले जा रहा जी, ये रहा रो घबराया पड़ा जी।
हम्म। हम्म।
उनने उससे पूछा है नुक भाई ये कौन है?
हम्म।
इन्होंने कहा, उसने कहा कि नुक भाई तो मेरा भतीजो है।
हम्म।
नुक भतीजो है तो ये रो कैसे रहे हो, कहाँ को ले जा रहे हो तो ये आया टाइम?
हम्म। हम्म।
तो यानी कही जी नुक मेरे तो ये चाचा ना है, और ये तो वो बहका के लाया हो।
बच्चा बातचीत करता बोलता है।
हाँ जी बोलता है जी।
ठीक है।
फिर उन्होंने इससे बूझा नुक भाई तुम्हारा नंबर क्या है इसका बाप का नंबर बताओ।
हम्म।
उसने बोला नुके इस, इसका बाप तो फ़ोन ना रखे।
हम्म।
तो मेरे लड़का ने जब इसने बताया अपना मोबाइल नंबर नुक मेरे बाप फ़ोन रखे ये नंबर है उसका अट्ठानवे एक सैंतीस बाईस पाँच सौ इक्यावन।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब उन्होंने मेरे पास फ़ोन किया जी उन्होंने कहा कि नुका आप कहाँ से बोल रहे हो?
हम्म। हम्म।
मैंने कहा जी मैं बाई से बोल रहा हूँ। क्या नाम है? नुका जी साकिर है जी।
हम्म।
नुक भाई तेरा लड़का कहाँ है?
हम्म।
नुका जी मैं उस लड़का को ही ढूंढ रहा हूँ वही ना मिल रहा है।
हम्म। हम्म।
नुका भाई जितनी जल्दी हो आप यहाँ आ जाओ हम नल्हड़ के नीचले साइड को ज्वार काट रहे हैं मेडिकल हॉस्पिटल नीचले साइड और एक मुल्ला जी ले जा रहा है इसको तेरे बच्चे को।
हम्म।
नुके जी बात करवाना उससे। तो उन्होंने मुझसे बात करवाई है।
हम्म।
मैंने कहा नुक भाई जो इसके गैल है उसको आप रोक लो यहाँ पकड़ लो।
हम्म। हम्म।
तो वह वहाँ से भग गया।
हम्म।
तो फिर जब मैंने ये बोला है तो जब वह उसको पकड़ के लाया वहाँ।
हम्म।
हम यहाँ से मोटरसाइकिल पे गए हैं जी वहाँ।
हम्म।
वहाँ उन्होंने वो पकड़ के बिठा रखा है।
हम्म।
जब इसको हमने वहाँ देखा तो बार एक सौ बारह नंबर वो बुला लीजिए पुलिस की गाड़ी हमने वहाँ पे।
हम्म। आप लोगों ने?
हमने बुलाई जी हाँ वहाँ फ़ोन करके। तो वहाँ पुलिस की गाड़ी आ गई तो वह ले गई सदर थाना।
हम्म।
नूह में।
हम्म।
नूह सदर थाना वालों ने बोला नुको भाई इसको ले जाओ नल्हड़ चौकी में ये हमारा वो ना बने उसका बनाएगा ये मेडिकल का।
हम्म। हम्म।
तो, तो नल्हड़ मेडिकल में ले गए जब हम चौकी पे इसको तो उन्होंने उसके पर्स वर्स लिए हैं तो उनमें ब्लेड व्लेड भी लिख लिए हैं जी।
हम्म। अच्छा किसके में?
जो इसको किडनैप करके ले गया जी वो गाँव का ही।
जिसने बच्चे का अपहरण किया?
हाँ जिसने बच्चे का अपहरण किया।
पर्स से मिले हैं।
उसके पर्स से ब्लेड मिले हैं जी।
ब्लेड।
ब्लेड मिले हैं जी।
हाँ और?
तो उससे बूझा तो जब कभी कहता मुर्गा के लिए लाया जी पुलिस वाले के सामने।
हम्म।
हम मुर्गा जा रहे तो पुलिस वालों ने उनका पर्स देखा तो उसके पर्स में कुल सत्तर रुपए निकले जी।
हम्म। हम्म। हम्म।
दो उसके पास मोबाइल है।
हम्म।
फिर उन्होंने हमसे ये बोला कि भाई आपका गांव बाई पड़ता है वो पड़ता है आपका गोहाना चौकी आंकड़ा चौकी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमने कहा जी नुक वो जो एक सौ बारह नंबर पुलिस की गाड़ी ले गई नुक भाई उसको बुलाओ तो यहाँ मुझे भी और कहीं पे जाना है।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने जब फ़ोन किया आंकड़ा पुलिस चौकी वहाँ इंचार्ज गया।
हम्म। हम्म।
उसने जाके नहीं वहाँ से वो यहाँ लेकर आया आंकड़ा पुलिस चौकी में।
उसको?
उसको भी लेकर आया जी साथ में ही साथ ही तो था वो एक सौ बारह नंबर में ले गए थे उसको सरदार सदर थाना को।
हाँ। हम्म।
तो जब वहाँ से ला के है नहीं उन्होंने एक रात रख के है नहीं दूसरे दिन उसने वो छोड़ दिया जी।
छोड़ दिया। पुलिस ने छोड़ दिया।
हाँ जी पुलिस ने छोड़ दिया।
तो पुलिस ने मुकदमा दर्ज करा?
हाँ पुलिस ने मुकदमा दर्ज करा जी चार सौ बयासी नंबर एफ आई आर है जी।
हाँ।
और तीन सौ तिरसठ I P C की उस पर धारा लगी हुई है जी।
हाँ। मुकदमा दर्ज कर लिया।
मुकदमा दर्ज कर लिया।
तो आप लोग कोई बातचीत हुई पुलिस वालों से कि क्यों छोड़ा है?
पुलिस वाले से बात हुई जी वो कभी तो कहे मैं बाहर हूँ बताऊंगा कभी कुछ बताओ कभी कुछ बताओ जी वो कुछ रिस्पॉन्स नहीं दे रहा जी
हम्म। कौन है जांच अधिकारी किस किससे बात हुई तुम्हारी?
उस- उसका नाम है जी ये
हम्म।
देखिए ये ये हमारे साथ में वो परिवार के लोग हैं जो कहीं ना कहीं इनका छोटा सा बच्चा ये गायब हो जाता है और गांव का ही व्यक्ति इसका अपहरण करता है। बेटा क्या नाम है तुम्हारा?
मामा साथ।
मोहम्मद साद। अच्छा बताओ कौन लेकर गया तुम्हें यहाँ से?
मंजूर।
मंजूर। कौन है वो?
वे।
हाँ गांव का ही है। अच्छा कहाँ लेकर जा रहा था वो तुम्हें?
हॉस्पिटल हो वह रोड पे।
अच्छा हॉस्पिटल ले जा रहा था। अच्छा क्या बोला उसने तुम्हें कि आज कहाँ लेकर चलता हूँ?
हूँ लल्लड़ रोड पे।
लल्लड़ रोड पे। अच्छा कहाँ से लेके गए थे तुम्हें वो?
घर से।
घर से ही। अच्छा क्या बोला उस टाइम पे घर से जब लेके जा रहे थे? हम्म हम्म तो तुम उनके साथ चले गए या फिर जबरदस्ती लेके गए तुम्हें?
कुछ ना। जबरदस्ती ले गए।
अच्छा, जबरदस्ती लेके गया था। तो मारा पीटा भी तुम्हें? मारा पीटा नहीं था। वहां ले गए नल्लड़ वाले रोड पे। फिर तुमने बोला नहीं कि हमारे आज मम्मी पापा लड़ेंगे?
बोला।
हाँ फिर क्या बोला?
नु कह कुछ ना हो।
कुछ ना हो ऐसे बोल रहा था। चलिए छोटा सा बच्चा है, स्कूल जाते हो तुम? स्कूल जाते हो, कौन सी क्लास में हो? हम्म चलिए छोटा सा बच्चा है और जिनका साफ तौर पर कहना ये है कि घर से मंजूर इनको लेके जाता है अपने साथ में और उसके बाद में नल्हड़ वाले रोड पर इनको वहाँ के कुछ लोग थे जो खेती बाड़ी कर रहे थे, फसलें काट रहे थे, उन्होंने उनको पकड़ लिया था। अच्छा क्या नाम बताया?
अशोक कुमार है जो उसका आई होगा।
अच्छा अशोक है। तो उनसे कोई बात हुई तो उन्होंने बोला कि मैं बाहर हूँ अभी है?
हाँ बाहर हूँ जिनको।
बाहर। अब आप लोग क्या चाहते हैं?
हम ये चाहें जी हमारे को इस बच्चे का कानूनी इंसाफ मिले जी, कानूनी तरीका से उसको उसी दिन छोड़ के नहीं हुआ फिर स्टेटस लगा रहा जिनको कोई कुछ भी ना बिगाड़े, छोरी चोद कभी कुछ कहता है जी, कभी कुछ कहता है।
अच्छा ऐसे गाने लगा रहा है।
हाँ जी, आपको मैं उसकी वो दिखाता हूँ जी इस पे जो उसने लिखा रखी है।
हाँ चलिए कोई बात नहीं, हम देख लिया। अच्छा ये बताएं कि अच्छा लड़के को लेके क्यों गया था वो, अच्छा क्या लग रहा है?
भाई जी इसका तो कोई पता ना जी उसको मन में क्या था, इसको मारता कि क्या कोई कुकर्म करता, क्या कोई उसका क्या पता जी उसका दिल में क्या थी जी।
हम्म अच्छा तो वो अच्छा कौन है, मतलब यानी कि आपके गांव का है, आपका पड़ोसी है वो?
गांव का ये जी, पड़ोस का ये वो।
फिर आपने उससे बातचीत नहीं करी भाई क्यों लेकर आया लड़के को?
बात करी ही जी, वो कहे कभी कहे नु कबूतरन को जा रहे जी हम।
हम्म
अब पैदल और लेके गया जी यहीं से इसको पहाड़ के वाल में पाँच छह किलोमीटर पैदल लेके गया जी, जहाँ यहाँ इतना दूर पड़ता है जी यहाँ से।
हम्म हम्म अच्छा
और वहाँ जाने इसके साथ क्या करता है जो तो ज्वार काट रहे जो जिन्होंने इसको रोक लिया और पूछ लिया जिन्होंने फ़ोन किया खेड़ लगाओ के थे वो।
हम्म। मतलब अगर यानी पकड़ा नहीं जाता तो कुछ अनहोनी हो जाती, कुछ गलत कर देता वो।
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल होती जी।
हम्म।
अनहोनी के लिए तो ले गया जी वो आध घंटा और लेट हो जाए तो अंधेर हो जाते इतना।
तो आपकी कोई उनसे कोई लड़ाई वड़ाई, कोई लड़ाई झगड़ा कोई?
नहीं मेरी तो कोई उससे होश ना है जी।
हम्म।
उससे मेरे कोई होना जी वो ऐसे ही करने को उसको कोई जाने क्या चांस था जी पता ना जी।
मतलब नीयत ठीक नहीं थी, ये आपका कहना है।
हाँ नीयत ठीक नहीं थी जी उसकी नीयत ठीक होती तो उस टाइम ले जा लेके क्यों जाता और वहाँ से भागते क्यों इसको छोड़ के है नहीं।
हम्म।
उसकी नीयत ठीक होती तो वो भागता नहीं जी वहाँ से।
अच्छा, तो उसने ये बोला कि मैं कबूतर पकड़ने के लिए लेके जा रहा था इसको, है?
हाँ जी कभी कबूतर पकड़ने कह रहा जी कभी वो कहे मैं असील मुर्गा लेने को जा रहा हूँ जी।
हम्म, तो बच्चे को लेकर क्यों जा रहे हो फिर, ये नहीं पूछा?
ये बूझा जी वो वैसे नहीं कह रहा हूँ जी का मैं वैसे ही ले आया वैसे ही आ गया।
हाँ। ऐसे बोल रहा है।
हाँ जी पैदल पाँच किलोमीटर पाँच छः किलोमीटर पैदल लेके गया जी सर।
चलिए हम्म। हम्म।
उसके कोई नीयत सही होती तो उस टाइम क्यों ले जाता इसको।
चलिए, ये कहीं ना कहीं हमारे साथ में पीड़ित तो पिता हैं, जिनका साफ तौर पर कहना ये है कि उनका अकेला एक बेटा है, इकलौता, और कहीं ना कहीं छोटी सी उम्र में पड़ोस का ही एक व्यक्ति गलत नीयत के साथ में मेरे बच्चे का अपहरण करता है, उसे किडनैप कर लेता है और उसके साथ किसी भी बड़ी वारदात को अंजाम दे सकता था, लेकिन खेड़ला गांव के कुछ लोगों ने उसको पकड़ लिया और इस बड़ी वारदात को होने से रोक लिया है। पुलिस प्रशासन ने उसको गिरफ्तार किया। गिरफ्तार करने के बाद अगले दिन उसे छोड़ दिया है। गांव के कुछ लोग हमारे साथ मौजूद हैं जो कहीं ना कहीं परिवार के लोग हैं और ये जानना चाहते हैं कि आखिरकार पुलिस की कार्रवाई क्या कुछ रही। हालांकि पीड़ित पिता का साफ तौर पर कहना यह है कि पुलिस प्रशासन इस पूरे मामले में ठोस कार्रवाई करे और मुझे इंसाफ दिलाए। तो आज की इस रिपोर्ट में बस इतना ही। फिर होगी मुलाकात एक नए प्रोग्राम के साथ, एक नए मुद्दे के साथ।
खेड़ला तो हम जब।
तब तक के लिए आप बने रहिए सिर्फ और सिर्फ Bharat Tv के साथ।